नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मोबाइल न्यूज चैनल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन की शुरुआत करते हैं हेदलाइन से स्वातंतरत दिवस पर लाल किला से पीम नरेंद्र मोदी ने पाख को धिकारा बलुज जस्तान पी यो के कि लोगों को कहा भार बलुज नेताओं ने किया पीम मोदी का शुकरिया जमुकश्मीर की सीए महबूबा ने केंदर को कोसा बोली कश्मीर के हालाद के लिए नेहरू से लेकर मोदी तक की केंदर सरकारी जिम्यदार दोशी जवानों के खिलाफ कारवाई का निर्देश CJITS ठाकुन ने पीए मोदी के भाशन पर उठाए सवाल कहा इंसाफ पर कुछ नहीं बोले कानून मंत्री बोले गुड गवनेंस के लिए नेपालिका का मजबूत होना जरूरी मुलायम ने सीएम अखिलेश को दी चेतावनी कहा पार्टी पर भोज है आपके मंत्री शिपाल ने रिजाइन किया तो सब हो जाएगा बरबार पार्टी में शिपाल के खिलाफ साजिश की जताई अश्रंका और बलिया गोली कांड में कारेकर्ता की मौत पर फूट फूट करोई बीजेपी विधाय को पेंद उतिवारी कहा पार्टी ने नहीं दिया साथ इस्तिफा देने को तयार चीव जस्टिस ओफ इंडिया टीयस ठाको ने स्वतनत दिवस पर प्रियमों दी द्वारा दिये गए भाशन पसावाल लटाए हैं उन्होंने कहा कि मोस्ट पॉपिलर पियम का भाशन डेर घंडा सुनना उमीद थी कि इनसाफ के लिए भी कुछ कहेंगे लेकिन उन्होंने कुछ नहीं बोला अंग्रेजों के वक्त भी दस साल में इनसाफ मिल जाता था लेकिन अब सालों लग जाते हैं इस बीच कानून मंतरी रविशंकर प्रसाद ने कहा हम सब की आजादी जिसमें नैपालिका की आजादी प्रेस की आजादी शामिल है इसके लिए प्रतिवद है नेपालिका में 4000 से ज्यादा विकिंसी है जो मुझे भी चुंतित करती है हम नेपालिका के साथ मिलकर काम करेंगे सुप्रीम कोट के आदेश अनुसार हम जजों की न्यूक्ति के लिए M.O.P. तयार कर रहे हैं गुड गविनन्स के लिए नेपालिका का मजबूत होना जरूरी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने 70-23 दिवस के मौके पर लाल खिले के प्राच्वीर से आतंगवाद को लेकर पाकिस्तान पर जम कर हमला किया पी-म ने अपने भाशन में बलूच नेताओं के उनके भाशन का स्वागत किया बलूच रिपब्लिकन पार्टी के नेता अश्रफ शेरजान ने कहा कि हम पी-म मोदी को धन्यवाद देना चाते हैं कि उन्होंने बलूच्जी के मुद्धे अंतिराश्ट्रिय स्थर पर उठाया वही बलूच रिपपलिकन पार्टी के चीव प्राहुम बाग बुगती ने भी पी-म के भाशन का स्वागत किया उन्होंने पी-म का शुकरिया किया बुक्ती ने कहा कि वे शारुक खान और अमिताब बच्चुन के बड़े फैन हैं और चाहते हैं कि वे बलुचुस्तान पर फिल्म बनाएं उन्होंने कहा कि अमिताब उनके दादा का किरदार बखु भी नभा सकते हैं स्वतंतदा दिवस के मौके पर जहां एक और प्रधान मंतिन अन्हिंद्रमोदी ने लाल किले की प्राचीर से पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर की भी चर्चा की वही जमुकश्मीर के मुख्यमंतरी महबूव मुफ्ती निश्री नगर में केंद्र को कोसा है मुफ्ती निकश्मीर के हालाट के लिए सीधे तोर पर केंदर सरकार और उनकी नीतियों के सिर दोष मड़ा है जंडा फैरान के बाद अपने समबोधन में महबूआ मुफ्ती ने कहा जमुकश्मीर के मौझूदा हालात के लिए जवाहलाल नहरू से लेकर वर्तमान तक का केंदर नितित्व जमदार है बंदू के चाहे आतंकी की हो या हमारी बंदू को से कोई मसला हल नहीं होगा समाजवादी पार्टी के अंदर चल रही खीचतान बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है सपा प्रमुक मुलायम सिंग यादव ने सोमवार को एक बड़ा बयान दे दिया उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव के मंतरी पार्टी के उपर बोज है मुलायम सिंग ने कहा कि पार्टी में शिफपाल सिंग के खिलाफ साजिश हो रही है शिफपाल अपने काम में लगे हैं जबकि लोग उनके पीछे पड़े हुए हैं उन्होंने कहा कि शिफपाल दो बार इस्तिफ़े की बेशकश कर चुके थे मैंने उन्हें रोका है अगर वो छोड़ दे तो पार्टी के लिए मुश्किल हो जाएगी उन्होंने अखिलेश को चेतावनी देते हुए कहा कि मुख्य मंतरी और उनके मंतरी साथधान रहे जनता बनाना और हटाना जान गई है कांग्रेस ने मुझे माफिया बनाया जितने दिन मुलायम जेल में रहेंगे उतने दिन कल्यान के काम होंगे कहा अगर मैं खड़ा हो गया तो आधे मेरे साथ भाग जाएंगे सरकार की ऐसी की तैसी हो जाएगी उत्तर प्रदेश के बलिया के चर्चित नरही गोली कांड में बीजेपी कारेकरता की मौत पार शेत्रे बीजेपी विधायक कुपेंद्र तिवारी खुब रोए प्रदेश और भाय सरकार से हमने अपनी सरक्षा के लिए गनर की मांग की थी मगर मुझे नहीं दिया गया उन्होंने कहा कि अगर मैं और मेरा एक भी कारेकरता दोशी पाया गया तो मैं इस्तिफा देने को तैयार हूँ पुलिस चाहे तो मुझे किसी भी वक्त गिरिफतार कर सकती है एक और जहां देश सत्तरवे स्वतिंतरता दिवस के जशन में डूबा हुआ है वही जमुकश्मीर के श्रीनगर में आतंकी और निसी आर्पी एफ के जवानों पर हमला किया है इस हमले में पांच जवान खायल हो गए हैं जब की मुटभेड अभी जारी है श्रीनगर के नोटा में हुए आतंकी हमले में अब तक पांच जवान खायल हो गए हैं अभी तक किसी आतंकी के मार जाने की ख़बर नहीं है एक पुलिस कर्मी के भी खायल होने की ख़बर है बताया जाता है की आतंकी के घर में छिपे हैं दोनों तरफ से गोली बारी जारी है दूसी तरफ उरी सेक्टर में LOC पर खुस पेट की कोशिश कर रहे दो आतंकियों को सेना के जवानों ने मार गिराया है बिहार को संसाधन उपलब्द नहीं कराने से नाराज मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने नीती आयोग के उपाध्यक्ष को पत्र लिखा है नीती आयोग के उपाध्यक्ष अर्विंद परन गाडियां को पत्र में मुख्यमंत्री ने लिखा है कि विकास से सपनों को हकीकत में बदलने 2030 तक विक्सित भारत और विक्सित बिहार के लिए ये बहुत जरूरी है कि संसाधनों की कमी पर गौर फरमाया जाए साथी बिहार जैसे कम विक्सित राज्य के लिए विशेश राज्य का दर्जा प्रदान किया जाए मुख्यमंत्री नितिश कुमान ने अपने पत्रों में बिहार में चल रहे साथ निश्चे का भी जिक्र किया है उन्होंने सुशासन के कारिकरम 2015-2020 के बारे में पत्रों में विस्तार से चर्चा की है बिहार में पूर्ण शराबंदी की चर्चा भी उन्होंने अपने पत्रों में की है भारत की सानिया मिर्जा और रोहन वपन्ना की जोड़ी को यहां जारी 31 वे उलम्पिक खेलो के 9 दिन रवीवार को टेनिस के मिक्स्ट डबल्स इविंट के प्ले आफ मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा और वे ब्रॉंज मेडल हासल करने का मौका गवा बैठे ओलम्पिक टेनिस सेंटर में हुए इस मुकाबले मिसानिया और वपन्ना को चेक कन राज्ये की लूसी हादेका और रादेक स्टेपानेख की जोड़ी ने हरा कर ब्रॉंज मेडल हासल किया एक घंटा और 11 मिंड तक चले इस मुकाबले में लूसी और रादेख की जोडी ने भारतिय जोडी को सीधे सेटों में 6-1-7-5 से पराजित किया भारत के पुरुष बैटमिंटन खिलाडी किदामबिक शिकान्थ ने रियो उलम्पिक के नौवे दिन रविवार को पुरुष एकल वर्ग के अपने दूसरे ग्रुप मैच में जीत हासिल करते हुए प्री कॉर्टर फाइनल में जगहा बना ली है वही भारत की ही पीवी सिंधू ने कनादा की मिस शेल ली को 19-21-21-21-17 से हराकर राउंड ओफ 16 में प्रवेश किया श्रिकांथ ने ग्रुप एच के अपने मुकाबले में स्वेडिन के हेंडरी हुरस काइनने को कड़े मुकाबले में 21-21-18 से हराया हाला की वर्ल्ड चाम्पिन्शिप में दो बार कान से जीत चुकी सिंधू को जीत हासल करने के लिए एक घंटा 11 मिनिट तक कठिन संघर्ष करना पड़ा सिंधू ने पहले गेम में ली को कड़ी चनौती दी और हार मानने से पहले 24 मिनिट तक संघर्ष किया पहला गेम गवाने के बाद सिंधू ने दूसरे गेम से बेहतरीन वापस की और 22 मिनिट में दूसरा गेम जीत स्कोर एक-एक से बराबर कर लिया तीसरे और ने नायख गेम में उन्होंने शुरू से दब-दबा बनाए रखा और 25 मिनिट में जीत हासल कर ली तुफान के परेयाए फराटा के बादशा हुसेन बोल्ट ने रियो में अपनी ख्याती के अनुरूप प्रदर्शन करते हुए 100 मीटर की बहु प्रतिश्ठित बहु चर्चित दौर्ड में लगातार तीसरा स्वन पदक जीत कार ओलम्पिक में नया इतिहास रचा बोल्ट ने इस जीत से सुनिश्चित कर दिया कि वे दुनिया के सर्वकालिक माहान एथलिटों में से एक है रियो उलम्पिक में जेमेका के बोल्ट ने खचा खच भरे स्टेडियम में 100 मीटर के फाइनल में 9.08.01 का समय निकाल कर सोने का तमगा हासल किया डोपिंग के दागी अमेरिकी धावक हस्टिन गेटलीन 9.08.09 के साथ दूसरे जब की कनाड़ा के आंद्रे डी ग्रेस 9.09.09 का समय लेकर तीस स्थान पर है लेकिन पूरे स्टेडियम में सिर्फ एक ही नाम गूज रह था वे बोल्ट का था विश्व और उलम्पिक रिकॉर्ड धारक इस फराटा धावक ने अपने प्रशंसकों को निराश भी नहीं किया खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रहिये में टो टीवी के साथ जैहिंद